जय हिंद साथियों, नमस्ते, वंदे मातरम। जैसे कि आप लोग को पता है कि मध्य प्रदेश सरकार की जो है काफ़ी सारी वैकेंसीज आ चुकी है और ऑलमोस्ट जो है सभी बच्चे ये तो जान चुके हैं। और जैसे कि इसमें पटवारी हो गई, वन रक्षक हो गई, आपकी कांस्टेबल, काफ़ी सारी वैकेंसीज अभी आने वाली भी है और जारी हो चुकी है। तो साथियों, एक साइंस का आपके लिए एक पोर्शन है जो सभी एग्ज़ामों के लिए कॉमन है। थर्टी मार्क्स का साथियों यह जो है आपका पेपर होगा, किसका? सामान्य विज्ञान का। और ऑलमोस्ट जो है काफ़ी सारे बच्चों के इसमें ग्रेजुएशन भी हो चुके हैं और ट्वेल्थ पास आउट भी काफ़ी सारी वैकेंसीज है। तो साइंस का एक महत्वपूर्ण पार्ट है। तो जो आपके सामान्य विज्ञान लिखा हुआ है, तो सामान्य विज्ञान के अंतर्गत मैंने आपका सिलेबस निकाला है। ये दसवीं के एनसीईआरटी से रिलेटेड ही, जैसे कि आपने देखा है अभी काफ़ी सारे एग्जाम्स हुआ है, वहाँ पर भी टेंथ के एनसीईआरटी के जो है लेवल के ही क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैंने सारा एनालिसिस किया, पिछला पेपर देखा आप लोगों का, जिसमें सामान्य विज्ञान की जितने भी MP गवर्नमेंट का एग्जाम हुआ जहां पर सामान्य विज्ञान पूछा गया था, वो सारा सिलेबस को एनालिसिस करने के बाद मैंने ये आपके लिए सिलेबस निकाला है। तो साथियों, देखने में तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और biology बोला जाता है, परंतु इसमें काफ़ी सारे टॉपिक्स आते हैं और वो सारा कुछ हम लोग अपने क्लासेस में पढ़ने वाले हैं। और यह सारा कल से आप सभी लोग के लिए स्टार्ट होने वाला है। साथियों, शेयर करना ताकि हर बच्चा इस बार एक अच्छी सी पोस्ट, चाहे वो NURSING से रिलेटेड हो, चाहे वो मध्य प्रदेश सरकार की कोई भी वैकेंसी हो जिसमें सामान्य विज्ञान पूछ रहा है, तो आपके लिए क्लास लगाना आवश्यक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह सिलेबस को। पहले तो फिजिक्स में देखेंगे कि कौन-कौन से टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, हम लोग सारा कुछ पढ़ने वाले हैं। देखिए, यांत्रिक जिसमें मैकेनिकल आपका पार्ट होगा, उष्मा है, चुंबक है, विद्युत है, प्रकाश है, ध्वनि है और आधुनिक जो है भौतिकी जिसे मॉडर्न फिजिक्स कहते हैं। तो साथियों इतने टॉपिक है, हमें जो है इसे पढ़ना पड़ेगा और हम लाइव क्लासेस में ये सब कुछ जानेंगे सामान्य जनरल साइंस के अंतर्गत। ठीक है, ये सारे कुछ हम लोग पढ़ेंगे जिसमें जो है इसमें वर्क आ गया है, टाइम है, ठीक है बच्चा, वर्क टाइम है, आपका एनर्जी है, ये काफ़ी सारे टॉपिक्स जो है हम लोग पढ़ेंगे। इसमें क्वेश्चंस भी लगाएंगे, थ्योरीज भी पढ़ेंगे, सब कुछ पढ़ने वाले हैं। आगे चलते हैं, बात, बात करते हैं रसायन की। केमिस्ट्री की बात करें तो रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण जो है जैसे कि पदार्थ की प्रकृति और संगठन है, परमाणु संरचना है, आपका रेडियो सक्रियता है, आ, उसके बाद है समस्थानिक वाला पार्ट है जिसे हम लोग आइसोटोप और आइसोबार कहेंगे, आ, केमिकल बॉन्डिंग वाला रासायनिक बंधन और ऑक्सीकरण योम उपकरण, ये भी पढ़ेंगे हम लोग।
एसिड बेस सॉलिड क्षार, ये सब कुछ पढ़ेंगे, अम्ल भस्म, लवण के बारे में पढ़ेंगे, संयोजकता और परमाणु, गैसों के सामान्य गुण, विलयन पढ़ेंगे, विद्युत रसायन पढ़ेंगे, ऊष्मा जो है रसायन पढ़ेंगे। उसके बाद जो है रासायनिक गति, जिसे हम लोग केमिकल जो है, ठीक है, जो है केमिकल के बारे में पढ़ेंगे हम लोग। उसके बाद आपका जो है उत्प्रेरक के बारे में पढ़ेंगे, फ्यूल के बारे में पढ़ेंगे, ईंधन के बारे में पढ़ेंगे, तत्वों की आवर्त सारणी से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, तत्वों का लैटिन नाम जिसे रासायनिक संकेत है इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, धातुकर्मी जो है उपचार के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद जो है धातुओं और उसके यौगिक, आधुनिक आपका अधातु और यौगिक के बारे में पढ़ेंगे, कार्बनिक रसायन, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के बारे में, और विभिन्न जो है मिश्र धातु है, उपकर्म है, सीमेंट है, इन सभी के बारे में हम लोग केमिस्ट्री में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, हमने फिजिक्स देख लिया है, हमने केमिस्ट्री देख लिया, अब चलते हैं आपके biology. ऐसा नहीं है साथियों कि सामान्य अगर विज्ञान बोला है तो ओनली और ओनली biology ही पूछा जाएगा, ऐसा नहीं है। थर्टी नंबर का आपके लिए है तो थर्टी क्वेश्चन आपको देगा, तो जिसमें से सभी का दस दस मान के चलिए अंक का रेशो रहेगा, तो सभी सिमिलर आपको पढ़ना पड़ेगा। देखिए biology की बात करें तो हमें जो है बॉटनी देखना है, प्लांट किंगडम देखना है, प्लांट डिजीज़ देखना है, पादप रोग देखना है, उसके बाद जो है प्लांट टिश्यूज देखना है, प्लांट जेनेटिक देखना है, और सेल जो है देखना पड़ेगा, इकोलॉजी जिसे परिस्थिति कहते हैं, प्रदूषण देखना पड़ेगा, स्वास्थ्य से रिलेटेड रोग से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मानव शरीर प्रक्रिया जो है, उसके बाद जंतु जगत के बारे में पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद जो है जंतुओं की शाखाएं कौन-कौन सी है, जिसमें हम लोग बॉटनी के हैं, जूलॉजी के बारे में पढ़ेंगे, कौन-कौन सी शाखाएं हैं। इसके बाद जो है मुख्य जीव विज्ञान भी हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो साथियों इतना सारा इसका पीडीएफ आप लोगों को मैं टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल रहा है। तो सारे इतने सारे जो है जनरल साइंस जो आपका टेंथ का, हम लोग टेंथ को बेसिक मानकर ही टेंथ का पोर्शन पहले आपके लिए कंप्लीट करेंगे, विथ आपको हर क्लास का पीडीएफ भी प्रोवाइड करेंगे। ठीक है साथियों, जो आपका टेंथ एनसीईआरटी है ना, हम लोग उसको उठाएंगे, और इलेवंथ ट्वेल्थ एनसीईआरटी आपका चल ही रहा है आपकी एग्जामों के लिए, और टेंथ भी जो patwari है और मध्य प्रदेश की सारी जो एग्जामें हैं उनको देखते हुए उनके बेसिक जो है नॉर्मल बेसिक चीज़ें हम लोग कवर अप करने वाले हैं अपनी क्लास में। तो I hope ये सिलेबस आपको समझ में आ चुका है। इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग हम लोग कल से आपकी क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं। हो सके तो सेशन को शेयर करना है ताकि हर बच्चा इस बार एक पोस्ट जरूर हासिल कर सके। तो मिलते हैं कल आपके साथ इस सिलेबस को लेकर, एक एक टॉपिक को हम लोग जो है आपका कंप्लीट करवाते चलेंगे और बहुत मज़ा आएगा। आप लोग ज़रूर से क्लास को शेयर करिएगा। आ, मिलते हैं कल आपके साथ लाइव। जय हिंद, वंदे मातरम।